अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें सबसे पहले एक देख्ची में दो तेबिली स्पून ओल डालेंगे अब इसमें प्यास डालेंगे चौप की हुई अगर चोटी है तो दो डाल दे और बड़ी है तो एक डाल दे प्यास को एक से दू मिनट तक पकाना है जब तक कि इसका कलर चेंज होने लगे और जब प्यास का कलर ब्राउन हो ले लगे तो इसमें एक टी स्पून जीरा डाल देंगे जीरा डालने के बाद आप मैं प्यास को गुल्डेन ब्राउन कर लोंगे प्यास ब्राउन हो चुकी है अब इसमें मैं तीन टमाटर डालूँगी टमाटरों का मैंने छिलका उतार के चॉप कर लिया था अब इसमें एक कप मटर डाल देंगे एक कप या दो गाजरों को काट कर डाल दे आलू डालेंगे डेट कप या दो आलूओं को लेकर आप छोटा क्यूट में काट लें अब इन सारी सबजों को मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी आदा टी स्पून हल्दी आदा टी स्पून गरब मसाला नमक जाएगा हस्पेजाएगा एक टी स्पून लाल मर्चो का पाउडर अब इसमें एक कप पानी डाल के लो फ्लेम पे पकाएगे जब तक कि ये सबसियां गल जाए सबसे अगल गई हैं अब मैं इसमें डालूँगी एक कप शिमला मर्च इनको मैंने क्यूब्स में काट दिया था और एक कप प्याज दो हरी मर्चो को मैंने लंबाई में काट दिया था अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद मैं इसमें दो कप पानी डाल के इसको हाई फ्लेम पे पकाऊँगी दो कप मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए अगर आपको ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप एक कपी डालें पानी डालने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए पकाना है पांच मिनट या दस मिनट मिक्स्ट वेजी टेबल तयार है अब मैं इसको डिशाउट कर लूँगी और अगर आप चाहें तो उपर से हरा दनिया भी डाल सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और सबस्क्राइब जरूर कर दे और अगर आप महंदी में इंट्रेस्टेड हैं तो मेरे दूसरा चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर कर दे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी झाल सकते हैं